To our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Durban Super Giants versus Joburg Super Kings South Africa T20 league match जो खेला जाएगा किंग्समीड डरबन में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सब पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। तो बात करते हैं वेन्यू की। सो डरबन में मैच खेला जाएगा। अभी तक जो यहाँ पर टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस हुए हैं वो हुए हैं छियासठ मैचेस, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम्स ने ज्यादा बार मैचेस जीते हैं, वो जीते हैं सैंतीस बार। और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहा है ना वो बहुत ज्यादा नहीं रहा है, वो एक सौ इक्यावन का ही रहा है। और जो हाईएस्ट स्कोर है वो डॉल्फिन्स का है दो सौ चौदह, क्योंकि उनका होम ग्राउंड है। और यहाँ पर जो है डॉल्फिन्स ने ही जो है उनसठ रन पे जो है उनका लोएस्ट स्कोर रहा है। अगर हम बात करें स्कोरिंग पैटर्न की तो सबसे ज्यादा जो है बिलो डेढ़ सौ वाले मैचेस ही हुए हैं, उनतीस बार जो है ऐसा हुआ है, और एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर जो है वो उन्नीस बार बने हैं। अगर हम टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के भी स्टैट्स देखें तो चौदह मैच में जो है एवरेज जो रहा है वो एक सौ बावन का ही रहा है। सो यानी कि बहुत ज्यादा रन बनते नहीं है यहाँ पे। लेकिन रिसेंट टाइम्स में जो है ना पिच जो है वो पहले से इंप्रूव हुई है, क्योंकि कुछ मैचेस हैं जो काफी पहले के हैं जब इतने रन नहीं बने। लेकिन अगर रिसेंटली देखा जाए तो बेटर जो है बैटिंग सरफेस देखने को मिला है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस मैच में कि जो टीम पहले बैटिंग करती है वो एक सौ पैंसठ से एक सौ सत्तर रन तक जो है वो बना सकती है। इतना जो है आप स्कोर जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस मैच में। तो अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पे जरूर जुड़ जाइएगा। कल तो मजा ही आ गया, सारे मैचेस जो हैं वो क्लीन स्वीप हुए, स्मॉल लीग टीम से ही मिनी ग्रैंड लीग जीत ली। मैंने तो कल जो है खुद ग्रैंड लीग भी जीत ली, पांच हजार रुपए लगा के, उनसठ सौ रुपए लगा के जो है दो लाख बयालीस हजार रुपए विन हो गए। तो भाई यही फायदा होता है ग्रैंड लीग खेलने का। हमेशा कहता हूं ग्रैंड लीग पर जरूर फोकस किया कीजिए। और वीडियो में भी इसलिए ही ग्रैंड लीग की टीम जरूर देता हूं ताकि आप उनसे आइडिया लगा के आप ओवर मल्टीपल टीम्स भी क्रिएट कर सकें, क्योंकि ग्रैंड लीग विन करना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन इतना भी आसान नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या है समझना जरूरी है। इसी वजह से वीडियो जो है वो पूरी जरूर देखिए, देखा करिए, इस चीज का ध्यान रखना है ताकि आपको जितनी नॉलेज होगी उतने ही आपके चांसेस बनते हैं ग्रैंड लीग विन करने के। और ये मैच भी क्योंकि काफी प्लेयर्स ऐसे हैं जिसके बारे में काफी कम लोगों को पता है, तो आप फायदा उठा सकते हैं, तो आप जो है अच्छा इस मैच में भी कर सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर डरबन सुपर जायंट्स, तो यहां से जो है डीकॉक ओपन करेंगे काइल मेयर्स के साथ। यहाँ पर जॉनसन चार्ल्स हैं, क्लासन है, योंकर है, Dwaine Pretorius, Wiaan Mulder, Jason Holder, Viljoen या हार्मर में से एक खेल सकता है, रीस टॉपली और केशव महाराज आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। बात करते हैं जोबर्ग की, तो यहाँ पर रीजा हेंड्रिक्स और डुप्लेसिस हैं, जानेमन मलान है, डोनोवन फरेरियो हैं, यहाँ पर विनाइने हैं, Lewis Gregory, Romario Shepherd, Garton, Alzarri Joseph, Phangiso और यहाँ पर जी कोइट्जी या फिर लिजार्ड विलियम्स में से कोई ये खेलता हुआ नजर आ सकता है।
अगर हम बात करें डरबन सुपर जायंट्स की, तो यहाँ से ओपन करेंगे, डीकॉक ओपन करेंगे यहाँ पर चार्ल्स के साथ। काइल मेयर्स भी हैं जो यूजुअली ओपन करते हैं, टीम इनके साथ भी ओपन करा सकती है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर लेफ्टी बैट्समैन है तो हो सकता है लेफ्ट और राइट का कॉम्बिनेशन जो है टीम चलाकर चले, तो डीकॉक जो है ओपन कर सकते हैं चार्ल्स के साथ। डीकॉक इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि विकेट कीपिंग के भी पॉइंट्स देते हैं और जो है साउथ अफ्रीकन कंडीशन में अच्छा कर सकते हैं। अगर आप वेन्यू पे भी देखें, नौ मैच में दो सत्तावन रन बनाए हुए हैं सैंतीस के औसत से, तो आपके लिए एक अच्छी पिक बन जाती है। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की मेरे हिसाब से एक अच्छी चॉइस रहेगी, स्पेशली वाइस कैप्टन की। आ, कैप्टन भी जो है आप इन्हें स्मॉल लीग में कर सकते हैं। जॉनसन चार्ल्स एक आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं क्योंकि काफी कम लोग इन्हें ट्राई करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी काफी अच्छे बैट्समैन मौजूद हैं बैटिंग सेक्शन में, तो इनको जो है इग्नोर किया जाएगा। लेकिन ये ऐसा खिलाड़ी है, चल गया तो ये काफी बड़ी इनिंग्स भी खेल सकता है। थोड़ा हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है चार्ल्स, आप इन पर ज्यादा ट्रस्ट नहीं कर सकते। लेकिन अगर रिस्क लेना चाहते हो, मिनी ग्रैंड लीग खेलते हो, four member twenty five member risky contest खेलते हो, उसमें आप इन्हें कंसिडर कर सकते हो। काइल मेयर्स हैं, काइल मेयर्स आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं क्योंकि ताबड़तोड़ खिलाड़ी हैं, सेम चार्ल्स वाला हाल है, लेकिन ये जो है बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। मीडियम बॉलिंग करते हैं, सो यहां पर एक दो ओवर भी अगर आपको करके दे जाए और अगर विकेट ले जाए और दस बीस रन भी बना दे तो आपके लिए एक अच्छी पिक बन जाती है। और काइल मेयर्स जो है ताबड़तोड़ ही खेलते हैं, तो मेरे हिसाब से एक अच्छी आपके लिए स्मॉल लीग के पिक बन जाते हैं। बात करते हैं क्लासन की। क्लासन जो है इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, काफी कम लोग इन्हें ट्राई करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, लेकिन जो है ये मेरे हिसाब से अच्छा कर सकते हैं क्योंकि प्लेयर काफी अच्छे हैं, आईपीएल में भी काफी अच्छे अमाउंट पर ये बिके हैं इस बार। और अगर टीम की पहले बैटिंग आती है तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए मेरे हिसाब से अच्छी पिक बन जाएंगे, क्योंकि ये जो खिलाड़ी है ना, ये अच्छी खासी हिटिंग करता है, तो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है बैटिंग फर्स्ट करते हुए। योंकर है, आ, ये भी आपको हिटिंग करके दे सकते हैं। तेरह मैच में इस वेन्यू पे जो है दो सौ सैंतीस रन बनाए हुए हैं तीस के औसत से। आप इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, एक दो टीम में अगर आप मल्टीपल टीम्स लगा सकते हैं, क्योंकि बैटिंग थोड़ी नीचे करते हैं आ, तो इसको थोड़ा सा रिस्की रहेंगे। स्मॉल लीग में तो रिस्की है, सो स्मॉल लीग में ट्राई ना करना, लेकिन ग्रैंड लीग में एक आधी टीम में as a normal player try किए जा सकते हैं। अब आ जाते हैं इनके ऑलराउंडर्स पे। इस टीम के पास ऑलराउंडर है और काफी अच्छे ऑलराउंडर हैं। यहां पर बात करें पिटोरियस है, वियान मुल्डर है और जेसन होल्डर, तीनों का रोल सिमिलर है। आ, जो है बैटिंग अच्छी कर लेते हैं, तीनों ही राइट हैंडेड बैट्समैन है और तीनों ही मीडियम फास्ट बॉलिंग करते हैं, तो तीनों ही जो है एक अच्छी पिक है। समझना है यहाँ पर पहले पिटोरियस का समझते हैं। पिटोरियस जो है ना डेथ में रिसेंटली जो है डेथ में काफी बॉलिंग कर रहे हैं और प्लस ये आपको जो है बैटिंग से भी पॉइंट्स दे सकते हैं और ये अच्छा ऑप्शन है क्योंकि डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं। सो बॉलिंग अगर पहले आती है यहाँ पर इस टीम की तो आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं स्मॉल लीग में, ये उस हिसाब से एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाते हैं। वियान मुल्डर आप थोड़े से ज्यादा इन्हें बैटिंग ऑलराउंडर समझ सकते हैं कि ये हो सकता है कि ये पिटोरियस से पहले मुल्डर को भेजा जाए और जो है एक से दो ओवर भी आपको करके देंगे। सो इनको सिलेक्शन बहुत ही कम है, लेकिन ये प्लेयर अच्छे हैं, आप इन्हें समझ सकते हैं। देखो पिटोरियस ने रिसेंट टाइम में काफी अच्छा खेला है, तो लेकिन आप जो है इनका एक अगर रिप्लेसमेंट अगर आप ढूंढ रहे हैं, जैसे जडेजा का अक्षर पटेल, तो वो वाली चीज है वियान मुल्डर। सो वियान मुल्डर को आप ग्रैंड लीग में एज अ नॉर्मल प्लेयर जरूर ट्राई कर लेना है, क्योंकि ये प्लेयर अच्छा है और अच्छा कर सकता है। जेसन होल्डर इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, लोअर ऑर्डर में रन भी बना लेते हैं और स्टार्टिंग और डेथ में भी बॉलिंग करवा सकते हैं। तो जेसन होल्डर भी आपके लिए एक सेफ चॉइस बन जाती है। केशव महाराज, केशव महाराज की बात करें, केशव महाराज एक ऐसा खिलाड़ी है जो आपके लिए एक अच्छी पिक बन सकता है। रीजन क्या है, लेफ्ट आर्म बॉलर है, लोअर ऑर्डर में थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं कि बैटिंग इतनी आएगी, लेकिन सामने की टीम में जो है ना, सामने की टीम में राइटी बैट्समैन बहुत सारे हैं, तो वहां पर जो है ना ये विकेट निकाल सकते हैं, क्योंकि लेफ्ट आर्म बॉलर जो है तंग कर सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। सो महाराज आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी बन सकते हैं। यहाँ पर साइमन हार्पर खेल सकते हैं जो ऑफ स्पिनर है, हार्मर, और यहाँ पर विजयो खेल सकते हैं। देखो हार्मर खेलते हैं तो हार्मर को आप ग्रैंड लीग में as a normal player try कर सकते हो, अच्छे खिलाड़ी हैं लेकिन सामने लेफ्टी बैट्समैन उतने नहीं है। विजयो खेलते हैं, सो ये आपके लिए एक अच्छी पिक बन सकते हैं। तो ये खिलाड़ी अगर आपको खेलता हुआ दिख जाए, सिलेक्शन कम होगा, लेकिन बॉलिंग फर्स्ट करते हुए इनको अपनी टीम में रखा जा सकता है, इस चीज का ध्यान रखना है। रीस टॉपली इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब जब लास्ट टाइम खेले हैं जो इंटरनेशनल मैचेस में अच्छी बॉलिंग कर रहे थे, तो ये आपके लिए एक अच्छी पिक आपके लिए इस तरफ से बन जाती है। डेथ बॉलिंग की बात करें तो प्रिटोरियस हैं और टॉपली या फिर होल्डर में से एक करा सकता है। और इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो डीकॉक अच्छे हैं, चार्ल्स मायर्स, यहां पर होल्डर, पिटोरियस और टॉपली, ये जो खिलाड़ी हैं इस टीम से लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बात करते हैं जोबर्ग सुपर किंग्स की, तो यानेमन मलान ओपन करेंगे फैफ डुप्लेसिस के साथ, दोनों ही काफी अच्छे खिलाड़ी हैं। यानेमन मलान का इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड नहीं है उतना, तीन मैच में छप्पन रन बनाए हैं, लेकिन ये खिलाड़ी ऐसा है जब चलता है ये बड़ी इनिंग्स खेलता है, डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकती है इस मैच में, और पहला मैच है अच्छा कर सकते हैं, सो इस चीज का आपने ध्यान रखना है। इनके ऊपर आप रिस्क ले सकते हैं, अपनी स्मॉल लीग टीम में कंसीडर इस खिलाड़ी को कर सकते हैं। फैफ डुप्लेसिस है, यहां पर देखें वेन्यू पे जो है आठ मैच में एक सौ बाईस ही रन है, आ, अच्छा खिलाड़ी है, काफी लोग इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी करेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि पहले मैच है और शायद हो सकता है आज एवरेज ही परफॉर्मेंस देकर चले, ऐसा मुझे लग रहा है इस मैच को देखते हुए। बात करते हैं रीजा हेंड्रिक्स। रीजा हेंड्रिक्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं अगर आपने आ, कुछ अलग डिफरेंशियल कैप्टन वाइस कैप्टन जाना है स्मॉल लीग में, तो रीजा हेंड्रिक अच्छा हो सकते हैं, अच्छा कर सकते हैं। यहां पर अगर वेन्यू पे देखें सोलह मैच में तीन सौ पचपन रन बनाए हुए हैं पच्चीस के औसत से, लेकिन ये अच्छा कर सकते हैं। डोनोवन फरेरे की बात करें तो भाई ये खिलाड़ी जो है ना, ये इन्हें ऑक्शन पे भी इसके ऊपर काफी ध्यान दिया गया था, और जो है एवरेज भी अगर आप देखेंगे तो छब्बीस टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं, उसमें से जो है इकतालीस के औसत से रन बनाए और चौके छक्के अच्छे लगाता है ये खिलाड़ी, और इन्होंने शायद छब्बीस मैच में अभी तक टोटल छब्बीस ही छक्के इन्होंने लगाए हैं और इकतालीस शायद इनके चौके हैं, तो भाई ये अच्छा हिटर है, ठीक है, और लगभग डेढ़ सौ के स्ट्राइक रेट से ये खिलाड़ी खेलता है। सो बैटिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई बहुत कम लोग करेंगे। अब यही चीज है, देखो पहला मैच है, सो अगर आप फरेरा को ट्राई करना चाहते हो तो आपको एक मेन खिलाड़ी ड्रॉप करना होगा जो पहले मैच के हिसाब से रिस्की हो सकता है, लेकिन आप इस खिलाड़ी को ना ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो बैटिंग फर्स्ट करते हुए, इसी वजह से क्योंकि ये सिलेक्शन क्या है इनका कुछ पांच परसेंट होगा, हद से दस हो जाएगा जब तक टीम लोगों को पता चलेगा, इससे ज्यादा नहीं होएगा। लेकिन ये खिलाड़ी ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए अच्छा बन सकता है। काइल वराइने की बात करें, विकेट कीपिंग करते हैं, जो है ये बैट्समैन जो है टिक कर खेल सकता है, बड़ी इनिंग खेल सकता है। सो अगर आपको लगता है कि स्टार्टिंग के विकेट्स जल्दी गिर सकते हैं तो आप वराइने को अपनी टीम में ले सकते हैं, क्योंकि विकेट कीपिंग भी करते हैं और अगर जल्दी विकेट गिरते हैं तो यहां पर जो है फरेरा से पहले जो है वराइने को मौका मिल सकता है, सो इनको प्रमोशन मिल सकता है। लेकिन अगर जो है जल्दी विकेट्स नहीं गिरते तो फिर मेरे हिसाब से फरेरा को पहले भेजा जाएगा। लुइस ग्रेगरी है, अच्छे ऑलराउंडर है, जो है आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और सिलेक्शन कम है, ट्राइबल ऑप्शन जरूर रहते हैं स्पेशली स्मॉल लीग में। रोमारियो शेफर्ड इंपॉर्टेंट है, लोअर ऑर्डर में आके चौके छक्के बढ़िया लगा लेते हैं और साथ ही साथ आपको बॉलिंग करके देंगे और डेथ में भी ये बॉलिंग करके दे सकते हैं। सो एक आपके लिए अच्छी पिक रहेंगे। स्मॉल लीग में भी अगर आप इनको वाइस कैप्टन करना चाहते हो तो कर सकते हो। ग्रैंड लीग में ये कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बनती है। जॉर्ज गार्टन है, लेफ्ट आर्म बॉलिंग करेंगे और लोअर ऑर्डर में अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, चाहो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई किए जा सकते हैं। अल्जारी जोसेफ हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे मेरे हिसाब से, रिसेंटली बहुत अच्छी बॉलिंग करी है। बॉलिंग से किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हो ग्रैंड लीग में तो जोसेफ ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन सकते हैं। स्मॉल लीग में एज अ नॉर्मल प्लेयर जरूर ट्राई करना है। फंगीसो की बात करें, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, वेन्यू पे जो है 21 मैच में 16 विकेट निकाले हुए हैं। दूसरी टीम के पास एक दो लेफ्टी खिलाड़ी हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। बॉलर ठीक है, यूजुअली जो है इकोनॉमिकल बॉलर रहते हैं और एक आधा विकेट निकाल लेते हैं, सो ग्रैंड लीग में आप इन्हें रोटेट कर सकते हैं। लिजार्ड विलियम्स या फिर कोइट से खेल सकते हैं। विलियम्स ने सात पांच मैच में सात विकेट इस वेन्यू पे निकाले हुए हैं, ध्यान रखना है। और यहाँ पर कोइट से एक टैलेंटेड खिलाड़ी है, टैलेंटेड बॉलर है जो अच्छा करने की क्षमता रखता है, खेलते हैं, सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर जोसेफ और शेफर्ड होने चाहिए। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो फैफ डुप्लेसिस, यानेमन मलान, हेंड्रिक्स, यहाँ पर शेफर्ड और जोसेफ जो है इस टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं small league captain vice captain की, सो डीकॉक, प्रिटोरियस, हेंड्रिक्स और जेसन होल्डर ये काफी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग की बात करें तो यानेमन मलान, जोसेफ, काइल मेयर्स और शेफर्ड ये वो खिलाड़ी हैं जिनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की teams. So wicket keeping section में चार ऑप्शन है और काफी अच्छे डिफरेंशियल ऑप्शन भी हैं। डीकॉक जो है इंपॉर्टेंट है, सो डीकॉक को मैंने अपनी टीम में रख लिया है। क्लासन जो है मैं ट्राई करना चाहता हूं, बैटिंग फर्स्ट आती है, सो मैं इस टीम इस प्लेयर को अपनी टीम में जरूर रखूंगा। फरेरा है जिनको ये अच्छे हिटर हैं, अच्छी अच्छा कर सकते हैं, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना है। वेराइने हैं जो इनिंग्स बिल्ड कर सकते हैं और विकेट कीपिंग करेंगे, तो ये भी आप ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में। बात करते हैं यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में रीजा हेंड्रिक्स को लेना चाहता हूं। अब यहाँ पर जो है डुप्लेसिस है, काइल मेयर्स काइल मेयर्स हैं, यानेमन मलान है और जॉनसन चार्ल्स हैं। ये वो चार खिलाड़ी हैं जिनमें से दो प्लेयर पिक करने हैं। अब देखो चार्ल्स और मेयर्स एक तरीके के खिलाड़ी हैं, थोड़े से जो है रिस्की खिलाड़ी। मलान और डुप्लेसिस, डुप्लेसिस सेफ हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है आज एवरेज कर सकते हैं, ऐसा मेरा मायना हो सकता है मैं गलत हूं, लेकिन ऐसा मुझे लग रहा है। तो यहां पर मैं काइल मेयर्स को लिया है। अब यानेमन मलान और डुप्लेसिस में से एक लेने की सोचा हूं, मैंने अभी के लिए यानेमन मलान को लिया है। अब ये डिसाइड करेंगे, हो सकता है कि काइल मेयर्स की जगह हम डुप्लेसिस को ले सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। लेकिन अभी के लिए मैंने यहां पर डुप्लेसिस को नहीं लिया है। यहां पर जो है आप बिल्कुल ले सकते हैं, जॉनसन चार्ल्स हैं, उनको आप ले सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में होल्डर, शेफर्ड और पिटोरियस तीनों ही इंपॉर्टेंट हैं, तीनों मैं लूंगा। यहां पर दो खिलाड़ी, ठीक है, ग्रेगरी अच्छा कर सकते हैं, ये हमेशा यूजुअली अच्छे फैंटेसी पॉइंट्स दे जाते हैं, इनको ट्राई कर सकते हो। वियान मुल्डर टैलेंटेड खिलाड़ी है, बढ़िया खेलते हैं, ठीक है, इनको आप जरूर ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए हमने पिटोरियस को रखा है। बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन से। बॉलिंग सेक्शन से टॉपली और यहां पर जो है जोसेफ, मैंने दोनों को अपनी टीम में रखा है। अब ऑप्शंस काफी हैं, महाराज हैं, गार्टन है, विजियो खेल सकते हैं, इवन जूनियर डाला को भी टीम खिला सकती है। सो ऑप्शंस काफी सारे हैं यहाँ पे। मैंने अभी के लिए गार्टन या फिर महाराज में सोच रहा था, मैंने महाराज को अपनी टीम में रखा है। सो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। एक से दो चेंज डेफिनेटली होंगे क्योंकि टॉस के ऊपर काफी कुछ डिपेंड करेगा। सो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसी के थ्रू जुड़ना है और यूट्यूब चैनल को भी प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। सो कैप्टन जो है मैं यहां पर डीकॉक को किया है, वैसे मैं इनको ना वाइस कैप्टन करने की सोच रहा था। अब यहां पर जो है पिटोरियस को मैंने वाइस कैप्टन किया है। अब क्योंकि पिटोरियस का ना क्या है, दूसरी टीम के पास ना इनके पास ऑलराउंडर्स, बॉलिंग ऑलराउंडर्स हैं यार, मतलब काफी सारे ना बॉलिंग ऑप्शन है, लगभग सात से आठ बॉलिंग ऑप्शन है यहां पर डरबन के पास, सात तो है ही, तो उनमें से ना ओवर कट सकते हैं किसी की, तो मैंने इसी वजह से जो है पिटोरियस को वाइस कैप्टन और डीकॉक को कैप्टन किया है। अदरवाइज होल्डर और इनका भी ऑप्शन अच्छा है, यहाँ पर शेफर्ड भी एक अच्छे ऑप्शन बन जाते हैं। लेकिन अभी के लिए हमारी ये स्मॉल लीग की टीम रहती है, एक से दो चेंज डेफिनेटली होंगे, सो टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाना है। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स क्रिएट करी हैं। टीम नंबर वन की बात करें, रीजा हेंड्रिक्स को कैप्टन किया है, जोसेफ को वाइस कैप्टन किया है, इस टीम में हमने ग्रेगरी को भी रखा हुआ है। टीम टू की बात कर लेते हैं। टीम टू में हमने क्या किया, पिटोरियस को कैप्टन, शेफर्ड को वाइस कैप्टन, और यहां पर तीन विकेट कीपर जो हमने ट्राई करे हैं, एक यूनिक कॉम्बिनेशन बनता है क्योंकि तीन विकेट कीपर कम ही लोग ट्राई करते हैं, लेकिन तीनों में अच्छा करने की पोटेंशियल है, तो हमने तीनों को अपनी टीम में रखा है। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट चॉइस कैप्टन कौन होने वाली है, और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.